To my YouTube channel Sagar study group. और आज की इस वीडियो में हम B.SC THIRD YEAR के जो ओपन बुक से EXAMINATION हो रहे हैं 2021 में, उसका आज हम COMPUTER SCIENCE का FIRST PAPER लेकर आए हैं। और इस वीडियो में हम इस COMPUTER SCIENCE के FIRST PAPER के संपूर्ण प्रश्न उत्तर को देखेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है इसका आंसर बी नंबर का होगा। इसमें जो सेकंड क्वेश्चन है इसका आंसर डी नंबर का होगा। और इसमें जो थर्ड क्वेश्चन है इसका आंसर भी डी नंबर का होगा। और इसमें जो फोर्थ क्वेश्चन है इसका आंसर ए नंबर का होगा। तो आप यहाँ से इसको देखकर लिख सकते हैं। इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन है इसका आंसर बी नंबर का होगा। इसमें जो सिक्स्थ क्वेश्चन है इसका आंसर ए नंबर का होगा। फिर इसके बाद है इसका सेवेंथ क्वेश्चन, इसका आंसर ए नंबर का होगा। इसके बाद एट्थ क्वेश्चन है इसका आंसर डी नंबर का होगा। इसके बाद जो नाइन्थ क्वेश्चन है इसका आंसर डी नंबर का होगा। और इसके बाद जो टेंथ क्वेश्चन है इसका आंसर डी नंबर का होगा। तो आप यहाँ से इसको देखकर लिख सकते हैं। फिर इसके बाद है खंड बा या सेक्शन बी, जिसमें लघुत्तरीय प्रश्न हैं और ये प्रश्न पांच, पांच प्रश्न हैं और हर प्रश्न का अंक पाँच, दो नंबर का है। तो इसमें जो सेकंड क्वेश्चन है इसका आंसर कुछ इस प्रकार से दिया गया है। फिर इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है इसका आंसर इसके जस्ट नीचे दिया गया है, तो आप यहाँ से इसको देखकर लिख सकते हैं। फिर इसके बाद है फोर्थ क्वेश्चन, तो फोर्थ क्वेश्चन में अथवा किया गया है, तो आप यहाँ से इसको देखकर लिख सकते हैं। फिर इसके बाद है फिफ्थ क्वेश्चन, तो फिफ्थ क्वेश्चन में मेन क्वेश्चन को किया गया है और यहाँ पर इसका आंसर दिया गया है, तो आप यहाँ से इसको देखकर लिख सकते हैं। और इसके बाद सिक्स्थ क्वेश्चन है, इसका आंसर इसके जस्ट नीचे दिया गया है, तो आप यहाँ से इसको देखकर लिख सकते हैं। फिर इसके बाद है एट क्वेश्चन, तो एट क्वेश्चन में अथवा किया गया है जिसमें थ्री लेवल को बताना था, तो यहाँ पर इसका आंसर दिया गया है, तो आप यहाँ से इसको देखकर लिख सकते हैं। इसका आंसर कुछ इस प्रकार से इस स्लाइड पर भी दिया गया है और इस स्लाइड पर भी इसका आंसर दिया गया है, तो आप यहाँ से इसको स्क्रीनशॉट लेकर लिख सकते हैं। फिर इसके बाद है नाइन्थ क्वेश्चन, तो नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर इसके जस्ट नीचे दिया गया है, तो आप यहाँ इसको देखकर लिख सकते हैं। और यहाँ पर भी कुछ इस प्रकार से आंसर दिया गया है और इसके बाद यहाँ पर भी इसका आंसर दिया गया है और इस स्लाइड पर भी इसका आंसर दिया गया है, तो आप यहाँ से इसको देखकर लिख सकते हैं। फिर इसके बाद है टेंथ क्वेश्चन, तो टेंथ क्वेश्चन में इसका आंसर इस स्लाइड पर दिया गया है और इस स्लाइड पर भी दिया गया है और इस स्लाइड पर भी कुछ इस प्रकार से दिया गया है, तो आप यहाँ से इसको देखकर लिख सकते हैं। और यहाँ पर भी इस स्लाइड पर भी इसका आंसर दिया गया है। और इसके बाद है इलेवेंथ क्वेश्चन, तो इलेवेंथ क्वेश्चन का आंसर कुछ इस प्रकार से इस स्लाइड पर दिया गया है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर इसको लिख सकते हैं। फिर इसके बाद इस स्लाइड पर भी दिया गया है और इस स्लाइड पर भी दिया गया है, इस स्लाइड पर भी इसका आंसर दिया गया है, तो आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट लेकर लिख सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.